सभी फ्रेंड्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे भगवान विष्णु के चक्र की उत्पत्ति हुई। उससे पहले जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे ही यूजफुल वीडियोस मिलते रहे। तो अब हम जानेंगे कैसे हुई भगवान विष्णु के चक्र की उत्पत्ति। एक बार नारायण, जिन्हें हम भगवान विष्णु भी कहते हैं, उन्होंने सोचा कि वह अपने इष्ट देवों के देव महादेव को प्रसन्न करने के लिए उन्हें एक हजार कमल के पुष्प अर्पित करेंगे। पूजा की सारी सामग्री एकत्रित करने के बाद उन्होंने अपना आसन ग्रहण किया और आंखें बंद करके अपने संकल्प को दोहराया और अनुष्ठान शुरू कर दिया। यथार्थ में शिवजी के इष्ट नारायण हैं और नारायण के इष्ट शिवजी हैं, किंतु आज इस क्षण भगवान शंकर भगवान की भूमिका में थे और भगवान नारायण भक्त की भूमिका में। भगवान शिव शंकर को एक ठिठोली सूझी। उन्होंने चुपचाप सहस्त्र कमलों में से एक कमल चुरा लिया। नारायण अपने इष्ट की भक्ति में लीन थे, उन्हें इस बारे में कुछ भी ना पता लगा। जब नौ सौ निन्यानवे कमल चढ़ाने के बाद नारायण ने एक हजारवें कमल को चढ़ाने के लिए थाल में हाथ डाला तो देखा उसमें तो कमल का फूल ही नहीं था। कमल पुष्प लाने के लिए ना तो वे स्वयं उठ के जा सकते थे, ना किसी को बोलकर मंगवा सकते थे, क्योंकि शास्त्र की मर्यादा है कि भगवान की पूजा अथवा कोई अनुष्ठान करते समय ना तो बीच में से उठा जा सकता है और ना ही किसी से बात की जा सकती है। वे चाहते तो अपनी माया से कमल के पुष्पों का ढेर थाल में प्रकट कर लेते, किंतु इस समय वो भगवान नहीं बल्कि अपने इष्ट के भक्त के रूप में थे। अतः वो अपनी शक्तियों का उपयोग अपनी भक्ति में नहीं करना चाहते थे। नारायण ने सोचा, लोग मुझे कमल नयन बोलते हैं, और तब नारायण ने अपनी एक आंख ही शरीर से निकालकर शिवजी को कमल पुष्प की तरह अर्पित कर दी, क्योंकि जिसे कमल नयन बोला जाता है तो उसकी आंख भी तो कमल के समान ही हुई। और उन्होंने इस तरह अपना अनुष्ठान पूरा किया।
नारायण का इतना समर्पण देखकर शिवजी बहुत प्रसन्न हुए। उनके नेत्रों से प्रेम अश्रु निकल पड़े। इतना ही नहीं, नारायण के इस त्याग से शिवजी मन से ही नहीं बल्कि शरीर से भी पिघल गए और चक्र रूप में परिणित हो गए। ये वही चक्र है जो नारायण हमेशा धारण किए रहते हैं। तब से नारायण वही चक्र अपने दाहिने हाथ की तर्जनी में धारण करते हैं और इस तरह नारायण और Shiv हमेशा एक दूसरे के साथ रहते हैं। तो बोलो Shiv शंकर भोलेनाथ की जय, Vishnu भगवान की जय, नारायण की जय। यानी कि जो चक्र Vishnu भगवान अपने हाथ में धारण किए रहते हैं वो स्वयं Shiv ही है, इसलिए वो अपने से इसको कभी अलग नहीं होने देते। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन अवश्य दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलता रहे। बोलो Vishnu भगवान की जय, जय भोले बाबा।